हेलो एवरीवन कैसे आप लोग तो फ्रेंज ये जो क्लिप है ना ये मैंने शूट की थी आप लोग के लिए संडे नाइट में क्योंकि उस दिन मेरा कोई भी व्लॉग नहीं गया था और मैंने सोचा कि मैं फंक्शन में जा रही हूं और मैंने वेर की है बहुत दिनों बाद स साड़ी तो आप लोग के साथ लुक तो शेयर करना बनता है और आप लोग वैसे भी बहुत जादा मुझे कमेंट करते हो नमनीत कभी साड़ी पहनो तो फाइनली आज फंक्शन के लिए मैंने साड़ी पहनी है और मेक अप बताईएगा आप लोग कैसा लग रहा है बहुत स गुट मॉर्निंग एवरिवान कैसे आप लोग तो फ्रेंज आज है मंडे और अभी बज़रे हैं सुभा के साड़े साथ और मैं आ गई हूँ किचन में तयारी करने के लिए मॉर्निंग ब्रिक्फस्ट की और ब्रिक्फस्ट में आज मैं बना रही हूँ न्यूटी नगट और मटर की सबजी किस तरीके से बनाती हूँ तो रैसे भी आज आप लोग के साथ शेयर करूँगी तो न्यूटी नगट को मैंने बॉइल कर लिया था पानी में और साथ ही मैंने प्यास टमाटर हरी मिर्च और अद्रक को अच्छे से चौप करके रख लि और अच्छे से भूल लूँगी और इसको भूनते वक्त मैं साथ में एड़् कर रही हूं हरी मटर क्योंकि उसको मैंने बॉइल नहीं किया है वो कच्ची है तो इसलिए मैं प्यास के साथ में ही इसको अच्छे से भूल लूँगी ताकि वो नरम हो जाए और कच्ची जाब मतर को मेरी बॉयल नहीं है,으면ास पहले अढ़ कर ताकि वो भी यह संब मसालों के साथ में इसाथ में अच्छे से भुनझे है तो मेरी मतर जो है वह बुन चुकी है तो मैं इसाथ मासाले में इसे मिसें अढ़ कर रह रहे ह। जैसे कि लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और साती मैं इसमें एट करूंगी थोड़ा सा धनिया पौडर, थोड़ा सा गरम मसाला और साती एट कर रही हूँ मैं इसमें थोड़ा सा सौधुलसा नमक तो ये सब मसाले डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स करने के बाद इनको भून लूगी ताकि इन में कच्छा पन न रहे और जब भी आप मसाले अड़ करते हैं उनको भूनना बहुत जरूरी होता है अगर आप मसाले डालने के बाद तुरण बाद उसमें पानी डाल देंगे तो मसालों में थोड़ा कच्छ भvitापन रह जाता है, उतना अच्छे से फ्लेवर नहीं का तो इसलिए हमेशा पानी आड़ करने से पहले मसालों को अच्छे से भून लें, उसके बाद में ही उसमें पानी आड़ करें, ग्रेवी के लिए तो यहाँ मसाली भी मेरे अच्छे से भुन चुके हैं तो अब मैं इसमें एड़ करी हूँ न्यूट्री नगर जो कि मैंने बॉइल करके रखी हुई थी तो बॉइल करने से क्या होता है कि सबजी बहुत जल्दी बन जाती है क्योंकि न्यूट्री नगर तो वैसे भी बहुत जल्दी अगर आप उबाल करके सबजी बना रहे है न तो जटपट से सबजी रेडी हो जाती है तो यहाँ न्यूट्री नगर एड़ करने के बाद मैंने जितनी मुझे ग्रेवी चाहिए थी मैंने उतना पानी एड़ कर दिया है सब चीजों को अच्छी से मिक्स कर लिया है अब मैं इसको लिड लगा करके पांस से दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी और सिम पर यह पकती रहेगी और विदिन टैन मिनट से यह बनके रेडी हो जाती है और यह सबजी इतनी टेस्टी लगती है आप एकदम घाड़ी-घाड़ी ग्रेवी के साथ यह सबजी को बनाईएगा और ब्रेकफस में, लंच में या डिलर में इसको ट्राई कीजिएगा खाईएगा बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस भी है क्योंकि इसमें न्यूट्री नगट हम लोगों ने डाला है तो सबजी मेरी बनके रेडी है तो अब मैं आशु को सर्फ कर दूँगी क्योंकि उनको जाना है ओफिस आरड़ी काफी लेट हो गए है वो आज तो यहां मैंने न्यूट्रिश नगट की सबजी के साथ में बनाए है चीले तो चीले की रेज़ेपी आज शेयर नहीं किया आप लोगों को एक साथ किसी और दिन जरूर शेयर करूंगी तो यहां मैंने आज बनाए थे सूजी और चावल के आटे के चीले जो की सबजी के साथ बहुत ज़ादा टेस्टी लग रहे थे बहुत यम्मी क्या है क्या है औआ आठा बार्णाब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो को हेलो अरिवान गुड मोर्निंग कैसे आप लोग आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे बहुत मज़े में होंगे तो आज है दिन मंडे का और अभी बज़रे हैं सुभा के साड़े नौ जस्ट अभी अभी आशु गए हैं अपने आफिस के लिए और आशु के आफिस जाने से पर यह ने थे जाने ले था मगर रेडी अब आप लूए हैं क्योंकि आशु सट अभी अभी निकले हैं और अब मुझे करना है घर का काम क्योंकि आपको पता है कि मैं क्लीनिंग विए जो है या फिर बिस्तर विए जो है वो आशु के आफिस जाने के बाद में थीक करते क्योंकि मौनिंग में बहुत जादा बिजी हो जाता है एकदम से बहुत जादा हडबडा हड सी रहती है और ये देखो पीछे एक बिन में आपको दिखाती हूँ तो ये आप देख सकते हो मैंने अपना जो ये ड्रेसिंग एरिया है इसको कल अच्छे से मैंने ओगिनाइज कर जो समान मेरा पुराना हो गया था या एक दो क्रीम जिगर आशी ती जो एकस्पाइरी की थी वह भी मैंने निकाल करके कल फैंक दी थी तो अच्छे से मैंने हर चीज और चीज कर लिए बिलकुल अच्छे से इसको सैट कर दिये क्योंकि कुछ दिर उसे क्या हो रहा था ना क कि मैंने इस तरीके से समान नी रखा हुआ था तो आशु भी जो वना रहा था निकाल रहे थे समान फिर इद दो रख रहे थे तो अब मैंने हर एक समान के लिए अलग से बास्किट बना लिए तो काफी जद और अगनाईज हो गया है और मैं रेडी हो गई हूँ और ये वा अनों के एक्जैम चल रहे हैं तो काफी जादा उसके साथ मेरा टाइम चला जाता है तो इस वज़े से मैं वीडियो रेगुलर नहीं बना रही हूँ एक दो दो दिन छोड़ गर के मेरा वीडियो आजकल आ रहा है और यहां रखे हुए बैग्स जो कि मैंने संडे में वाश इस वाले रूम की तो यहां ना मुझे आज यह ब्लैंकेट चेंज करना है तो वही मैं चेंज करूंगे अभी वही पोर्यादनिट चेंज करने है जो अभी जो घँड़ियो आज अच्छिं एऊ जो अजब है़ा है तो गया हुआँ पर दो ग्रड़ में तो गया है euros ओना मैं अजे पीक्ष्ण में और मैंने अप लों के साथ में अपनी पिक से शेयर की थी ती सारी वाली जो कि आप लोगों ने इतनी जादा पसंद की है आप लोग को मेरा लूप बहुत बहुत अच्छा लगा तो actually क्या हुआ कि कल मैं बिल्कुल वीडियो शूट नी कर पाई क्योंकि नोनों के साथ में भी मैं बिजी थी क्योंकि उसके एक्जैम्स चल रहे हैं और फिर साथी साथ मुझे फंक्षन भी एटेंड करना था जो कि मुझे बहुत जादा कन्फ्यूजन था कि मुझे क्या हुआ पहनना है साड़ी वहननी है गाउन पहनना है तो एक मिट मैं आपको सबसे पहले अपना गाउन लिखाती हूँ तो मैंने आप लोग को बोला था ना को सकता है मैं साडी पैनु हूँ या गाउन पैनू तो आशु गए हुए थे ढ़ैववाला और मेरा ये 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 वाला गाउन है ये ढ़ैवाला रखा हुआ था तो मैंने ये भी मंग वा लिया था मुझे शोर्टी यह लिए थी कि मुझे गाउन पैनना है फंक्शन में या फिर मुझे साडी पैनी है बट फाइनली मैंने वो रेड वली साडी पैनी थी यह देखिए इसको मैंने वापस से पैक करके लग दिया है तो यह वली मैंने साडी पैनी थी जिसकी पिक आप लोग के साथ शेयर की थी तो गाउन भी आप लोग को मैं दिखाती हूं मुझे बहुत प्यारा लगता है अपना यह गाउन आप लोग को कैसा लगेगा बताएगा मेर साड़ूर शेयर कीजेगा तो यह भी मैंने मंगवा लिया था तो यह रेड कलर का गाउन है यह रखिए तो यह है प्योर रेड कल मैंने कर्टेंज लगा दी है मैंने का चलो कर्टेंज लगा देती हूं रोश्णी थोड़ी सी कम हो जाएगी तो शायद आप लोग को कलर समझ में आजए तो यह देखिए यह है रेड कलर का गाउन और इसमें पूरी एंब्रोइडरी है नीचे तक काफी अच्छा गाउन है मैं बहुत अच्छा लगता है में को और बैक पे भी इसमें सेम ऐसा ही वर्क है तो बहुत संदर है तो यह मैंने मंगवा लिया था तो बहुत सारी बाते होगी इसको मैं अंदर अग दूंगी टैल गा करके कि अच्छा एंगया मैं एफ विल्कुल सड़ हो गया है सुबे का का मitates मेरा अ ओल्मोस फिनिश हो चुका है सिर्फ हाउसल पर आइंगी ओर वह बाकी का का म कर लेंगी क्लीनिंग का मेरे पार्ट पर जो काम है वो अल्मोस फिनिश हो चुका है बैट भी अच्छी से बन चुका है तो चलिए और यहां देखिए बच्चों का स्टडी टेबल भी अच्छी से सेट हो गया है और यहां कुछ बैग्स और रखे हुए इनको भी इनकी जगा पर मैं को हो और दगां का मैं रखे हाँ तो गाइज अभी दस चालिस का टाइम हो रहा है यह वाली घड़ी थोड़ी सी आगे है और यहाँ देखिए कौन आगया है तो यहाँ आगया है बच्चा कैसा था एक्जाम अच्छा था अच्छा था अच्छे से हुआ कल कौन सबेपर है मैट्स सबको गुड मॉर्निंग बोलो तो अभी अभी जस्ट नो नो आई है स्कूल से और थोड़ी देर देख रही है टीवी तो यह कौन सा शो है शिंग चैंग देख रही है तो मैंने इसको बोला है मैंने का थोड़ देर रिलाक्स हो लो फिर उसके बाद अब कुछ खाएगी पिएगी और फिर साड़े बारा बज़े से जाएगी टीशन तो गाइज अभी टाइम हो रहा है दस चालिस का ग्यारा बजने वाले अल्मोस्ट और अभी अभी जस्ट मेरा एक कूरियर आया है मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या मंगवाया है तो मैंने अमेजॉन से कुछ मंगवाया है अपने लिए जो कि बहुत जरूरी था और कुछ मैंने मंगवाया है घर के लिए क्या मंगवाया आप लोग को जल्दी से मैं दिखाती हूँ तो गाइज मैंने अमेजॉन से मंगवाया था ये तो जस्ट अभी थोड़ देर पहले मेरे पास पार्सल रेसीव हुआ है तो मैंने मंगवाया है ब्लू हेवन के ये लिब तो ये ना 3 का कॉमबो था तो एक इसमें है कोकोबटर तो ये कोकोबटर वाला है और ये है स्ट्रॉबरी और इसकी शेब इतनी अच्छी है ना और इतने एफॉर्डेबल है ना तो इनका जो प्राइस है ना वो मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दूँगी आब वहां से देख सकते ह तो यह 3 का कॉम्बो था और मेरे लिप्स बहुत जादा ड्राय रहते हैं तो इसलिए मैंने यह तीनों का कॉम्बो ओर्डर कर दिया था एक मिन मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ तो यह है 3 इसमें फ्रेग्नेंसेज मुझे मिली है एक है स्ट्रॉबरी एक है यह पिंक वाला बबल गम और एक है कोको बटर और काफी अच्छे लिबाम है यह इससे पहले भी मैं इनको यूज कर चुकी हूँ और अमेजॉन पे काफी अफर्डेबल प्राइस पे मिल जाते है तो तीन मैंने यह मंगवाए है अपने लिए और साथ ही मैंने अपने फ्रिज के लिए मंगवाई है यह वाली मैट्स तो यह जो फ्रिज के लिए प्लेस मैट्स आती है यह मैंने मंगवाई है अमेजॉन से और यह 300 रूपीज की थी लेकिन यह मुझे अंडर 200 पड़ी है औ मेंने 2 शरीवाइब धाने और शेच किते हमेने बहुत क्रों अच्छा देवा पहुत को पुरा ये भाने भी अधन, तो मैंने शेच को अप्रिंग दो मैंने, प्लेस history और मैं अपने fridge को अच्छे से आज organize करने वाली हूँ और उसके लिए मैंने थोड़ी बहुत baskets भी नई purchase की है तो मैं सोच रही हूँ अपने fridge को मैं दुबारा से reorganize करूँ और जिसके लिए मैंने ये placements भी मंगवाई हैं जो कि बहुत जरूरी होती है ये काफी टाइम से सोच रही थी मगर हर बार ना skip कर जाता है माइन से तो finally care मैंने ये last week order कर दी थी तो मेरे पास ये order आगया है आज morning में तो मैंने सुच आप लोग के साथ share कर दूँ कैसा product है एक मिन मैं आपको ये वाली placements जो है जल्दी रेटी हो जो बैग रख लिया और मैंने भी निकाल ली है पनी जैकेट क्योंकि मैं जारी हूँ नो को छोड़ने के लिए उसकी ट्यूशन अभी टाइम आप लोग को दिखा देती हूँ तो अभी टाइम हो रहा है बारा दा पंड़ा का देखो तो बारा पंड़ा का टाइम हो एऑ औरर मैं जा रही हूँ नो नो को छोड़ने के लिए टूशन कूँकि साड़े तो आज के इस मॉर्निंग व्लॉग को यही पर एंड करते हैं और आज की आज का यह व्लॉग आप लोग को पसंद आया होगा अगर थोड़ा सब आज का व्लॉग आप लोग को अच्छा लगा है पसंद आया है तो इसको डेफिनेटली एक लाइक दीजेगा क्योंकि आपका इकना मेरे लिए बहुत माषणी रखता है बहुत जादा मोटिवेशन मिलती है आप लोग के लिए ऐख्छे इच्छी वीडियो बनाने के लिए तो तब तक के लिए bye bye and take care मिलते हैं हम सब लोग आप लोगों से next vlog में so bye bye and take care bye